हेलो, हाय, नमस्ते। Love Infinite चैनल में सवाल ले लेते हैं खिलेश्वरी वर्मा जी का। इन्होंने पूछा, क्या होगा अगर ट्विन फ्लेम inner work ही ना करे? इसका मतलब या तो आपके माइंड में ये आ रहा है कि अगर मैं inner work ना करूं तो क्या तो भी रीयूनियन हो सकता है, या फिर ट्विन फ्लेम हमेशा के लिए भाग जाएंगे। तो देखिए, दूसरा आंसर अगर कहें तो वो सही रहेगा। क्यों? क्योंकि जो डिवाइन मैस्कुलाइन एनर्जी है, जो मैं बार बार बताती हूँ, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, वो फियर बेस्ड एनर्जी में रहते हैं, एंगर बेस्ड एनर्जी में रहते हैं, हर तरह से नेगेटिव एनर्जी उनके आसपास रहती है। इवन ब्लैक मैजिक के भी वो शिकार होते हैं, गलत संगति में भी वो पड़े हुए हो सकते हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, वो डीएम हो सकते हैं आपके, ठीक है। और अगर आप डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी में हैं और आपको ये कहा जाता है, हर चैनल पर ये बताया जाता है, हर ट्विन फ्लेम कोच जो है वो ये बोलते हैं कि डिवाइन फेमिनाइन को ही ज़्यादा inner work करना होता है। तो देखिए, ऐसा इसलिए है क्योंकि divine feminine three D world में देखा जाए तो वो पहले अवेकन होती हैं, उन्हें फिजिकली सब कुछ दिखने लगता है, सिंक्रोनिसिटी होने लगती है, एंजल्स नंबर दिखने लगते हैं, बहुत से साइन उनको twin flame journey से ज़्यादा दिखाई देने लगते हैं। यानी कि डीएम के कंपैरेटिवली डिवाइन फेमिनाइन को डिवाइन फेमिनाइन को <laughs> twin flame journey के बारे में सबसे पहले पता लगने लगता है। उन्हीं के सामने टैरो रीडिंग और इसी तरह की वीडियोस उनके सामने आने लगती है। तो फिर उन्हें लगता है कि मैं पहले अवेकन होगी, मुझे सबसे पहले पता चला है, I am the first, ये वाली फीलिंग आ जाती है। फिर उन्हें लगता है कि क्यों ना डीएम को बताया जाए, हर चीज़ डीएम से शेयर करने का मन करता है। तो फिर उन्हें लगता है कि अब तो फटाफट बता ही देते हैं, तो शायद उन्हें कुछ अकल आए और कुछ उसी हिसाब से वो एक्ट करने लगें। लेकिन नहीं, मैं तो यही कहती हूँ कि मत बताएं, क्योंकि बताने से वो एक अलग ही दुनिया में चले जाते हैं और आपसे डरने लगते हैं कि यार ये कौन है, ये ये तो मुझे सो मेरी सोल तक घुस जाती है, मेरी आंखों के अंदर से मेरी दिल की आवाज़ को पकड़ कर बाहर निकाल के ले आती है, कौन है ये देवी। तो पहली बात तो ये कि उनको ना बताएं। दूसरी बात यह है कि अगर आप कह रही हैं कि अगर ट्विन फ्लेम यानी कि डिवाइन फेमिनाइन inner work ही ना करें तो क्या होगा। अगर मैं एक उदाहरण दूं बिना प्राइवेसी भंग किए, तो मेरे पास लास्ट ईयर से एक डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी जो कि फीमेल बॉडी में ही थी, बार बार आ रही थी ट्विन फ्लेम की रीडिंग लेने के लिए। उन्हें मैंने सजेस्ट भी किया था कि आप inner work इस तरह से करें, ऐसे ऐसे करें, ये ये आपको करना चाहिए, लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं किया सिवाय वेट करने के। बार बार रीडिंग लेना, मैंने कहा रीडिंग मत लीजिए इतनी बार। अब देखिए, टैरो रीडर होते हुए मैं उन्हें कह रही हूँ मुझसे रीडिंग मत लीजिए, है ना। मैं चालाकी बिल्कुल नहीं करी, लेकिन फिर भी उन्हें नहीं समझ आई। मैंने कहा ठीक है आप आ जाइए फिर आप, लेकिन मैं बार बार फिर वही कहूँगी, फिर इससे फ़ायदा क्या है, आपका ही पैसा वेस्ट हो रहा है। वो नहीं मानी, नहीं मानी, नहीं मानी। और इसी साल इनके दोनों ही अनमैरिड थे, मैंने कहा inner work कीजिए, कुछ काम कीजिए, कुछ अपने ऊपर काम कीजिए, कुछ पैसे कमाना शुरू कीजिए, अपने आप को कॉन्फिडेंस में लाइए। लेकिन नहीं, मुझे तो वही चाहिए, वही चाहिए, वही चाहिए, वही चाहिए। जस्ट बैठी रही, बैठी रही, मैम वो कब आएंगे, वो कब आएंगे, कब आएंगे। हर टैरो रीडिंग में उनका यही सवाल, वो कब आएंगे, क्या मुझे कांटेक्ट करेंगे, क्या मुझे कांटेक्ट करना चाहिए, क्या मैं फ़ोन मिला दूँ, फ़ोन मिलाऊँ तो वो उठाएंगे, नहीं उठाएंगे तो क्या होगा, उठाएंगे तो क्या होगा। अपने ही सवालों में उलझे हुए, बार बार सेम रीडिंग, बार बार मेरे सेम जवाब। नहीं मानी। जब वो बिल्कुल नहीं मानी, ऐसे में क्या हुआ, फिर उनका फ़ोन आया एक बार, इसी साल, लास्ट ईयर से थी जुड़ी हुई, इसी साल कोई तीन चार महीने पहले, रो रो के, मैम डीएम की शादी हो गई, दोनों ही अनमैरिड थे। तो मैंने कहा कि आपको inner work करने के लिए कहा था ना, वो करना चाहिए था। अब दो महीने तक वो चुपचाप बैठी रही, शादी डिवाइन फेमिनाइन की नहीं हो रही है, डिवाइन मस्कुलाइन ने कर ली है, हैं दोनों ही डिवाइन फेमिनाइन एंड मस्कुलाइन। ये मैं क्यों कह रही हूँ, वो कोई बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड नहीं थे, वो थे ट्विन फ्लेम ही, Confirmation करवा ली थी सब हर तरीके से। लेकिन डिवाइन फेमिनाइन अगर inner work ही ना करे तो डीएम उनके हाथ से निकल जाते हैं। अब दोनों ही अनमैरिड थे, दोनों की मैं इतना ब्लेसिंग दे रही थी, इतना काम कर रही थी उनके लिए, इतना सब कुछ मैंने सजेस्ट किया, किया ही नहीं उन्होंने कुछ, तो वो डीएम जो है शादीशुदा हो गए। लेकिन डीएम की अवेकनिंग शुरू हुई फिर। अब वो कह रही है मुझे किसी और से करनी ही नहीं है। जब वो ऐसा कह रही हैं तो डीएम की अवेकनिंग हो गई। दो महीने बाद वो वापस आए, रो रो के उनका बुरा हाल कि मुझे तो तुमसे ही शादी करनी थी, पता नहीं मैंने क्यों दूसरी जगह कर दी, मैंने लो, लोगों की बातों में आकर, मम्मी पापा की बातों में आकर वहाँ दूसरी जगह शादी कर ली, मुझे तुम ही पसंद थी, तुमसे ही करनी थी, मैंने पता नहीं क्यों तुम्हारे साथ इतना बुरा बर्ताव किया। अब वो रो रहे हैं, मिल रहे हैं, अब अब उन्हें ये डर भी लग रहा है डिवाइन फेमिनाइन को, मैम अगर मैं उनसे मिलने जाती हूँ, वो कह रहे हैं मुझे मिलो, मेरी शादी हो गई लेकिन मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, तुमसे बात करना चाहता हूँ, रेस्टोरेंट में मिलना चाहता हूँ, चलो बैठो मिलो। अब मुझसे पूछते हैं कि अब मिलूँ कि नहीं मिलूँ। मैंने कहा जब वो काम आपने किया नहीं, अब मिलने भी नहीं जाना चाहिए। आपके पेरेंट्स, आपके ब्रदर, आप और लोग देखेंगे क्या कहेंगे। चलिए देखिए, अब आप कहेंगे कि आपने ये क्या सलाह दी। देखिए सोसाइटी के हिसाब से भी तो जीना होता है, सोसाइटी के हिसाब से भी तो जीना होता है। जब अगर डिवाइन, अगर ऐसा ही नहीं है सब कुछ, हाँ हाँ हम ये कहते हैं हाँ हम तो ट्विन फ्लेम है, हम तो डिवाइन चीज़ है, हम तो कोई ऐसी चीज़ है जो इस दुनिया में है ही नहीं, फिर तो लाठी डंडे बजते हैं और पुलिस केस होते हैं, वो भी सब कुछ है मेरे सामने, पर मैं किसी का अभी डिस्क्लोज नहीं कर सकती। तो ये बात हो जाती है। तो सवाल का जवाब यही है, अगर डिवाइन फेमिनाइन inner work ना करें तो वो आपके हाथ से दूर हो जाते हैं, वो आपके पहुंच से दूर हो जाते हैं। अब वो शादी हो गई, अब पीछे से मिलते भी रहेंगे तो उनकी वाइफ को पता चले तो क्या ड्रामा क्रिएट होगा, इनके घर में पता चले जो अनमैरिड है गर्ल डिवाइन फेमिनाइन तो क्या होगा। तो ये सारे सर्कमस्टांसेस हो जाते हैं ना, प्रोज एंड कॉन्स तो देखने ही पड़ते हैं। तो जब आपके पास चांस है ये वही बात है, आपका पूरा साल पड़ा है आपके पास, ठीक है? आपने एक बड़े अच्छी जगह पर एडमिशन लिया, अच्छे कॉलेज में, अपने प्रोफेशनल जो भी कोर्स आपको करना है, लेकिन आपने वहाँ पढ़ा ही नहीं। पढ़ूँ कि नहीं पढ़ूँ, पढ़ूँ कि नहीं पढ़ूँ, यही सोचते रह गए। और क्या हुआ? रिजल्ट आएगा फेल होने का ही तो, क्या सर्टिफिकेट आएगा? फेल का ही तो आएगा। तो ये है, इस चीज़ को इस तरीके से समझिए। पहली बात तो यह है कि inner work को inner work मत समझिए, it's a gratitude में आने की चीज़ है ये। भगवान का हर चीज़ में धन्यवाद करने की चीज़ है। आपका बॉडी जैसी है, इतनी सुंदर है, आपकी आंखें, आपका शरीर इतना सुंदर है, उसके धन्यवाद कौन करेगा? आपने अपने शरीर को धन्यवाद करा है? नहीं किया है ना? आप सोचिए, हाँ तो क्या हो गया, हाथ तो सभी के होते हैं। सोच के देखिए, ये उंगलियां ही ना हो आपकी तो कर लेंगे सारे काम, रोज़मर्रा के काम हो जाएंगे। वही सारी बातें हैं ना, वही सारी बातें हैं। तो प्लीज़ खिलेश्वरी वर्मा जी, इस तरह के सवाल अपने मन में ना आने दें। ये वाकई बहुत भयानक चीज़ हो जाती है जब आप कुछ करना चाहते हैं और करते नहीं, क्योंकि सबसे बुरी चीज़ ह्यूमन बीइंग के लिए वही है कि जो आप कर सकते हैं वही चीज़ आपको, वही चीज़ आप नहीं कर रहे, तो इससे बड़ा कोई पाप नहीं होता। चाहे वो अपने career के लिए हो, घर परिवार बनाना हो, मैरिड हो तो उसके लिए हो, या twin flame journey में हो, जो आप कर सकते हैं वो आप नहीं कर रहे, इससे बड़ा पाप कोई नहीं है। इस चीज़ को तो महाभारत में लिखा गया है, इसीलिए मैंने इसे दो बार रिपीट किया है। तो ध्यान रखें, चाहे आप twin flame journey में, Soulmate journey में, अपने career के लिए हैं, चाहे अपने बच्चे पालने के लिए, इस सेंटेंस को याद रखें कि जो चीज़ आप कर सकते हैं और उसे आप नहीं करते किसी भी कारण से, आलस के कारण से, किसी भी कारण से कि मैं क्यों करूं, इस घमंड से या किसी भी चीज़ से, तो गलत कर रहे हैं आप। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। Thank you so much. ध्यान रखिए अपना।